नमस्कार, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं nyaytv. इस वक्त मैं मौजूद हूं supremecourt में और आज कोर्ट से निष्क्रिय या बंद उन अकाउंट के पैसे के बारे में उनके हकदारों को सूचित करने की याचिका पर नोटिस जारी किया है। क्या है पूरा मामला और आज कोर्ट ने क्या सुनवाई की, देखिए हमारी ये विशेष पेशकश।
supremecourt ने पत्रकार और मनी लाइफ की मैनेजिंग एडिटर सुचेता दलाल द्वारा दायर एक जनहित याचिका में नोटिस जारी किया, जिसमें निष्क्रिय या बंद अकाउंट के पैसों के बारे में उनके कानूनी हकदारों को सुलभ बनाने के लिए कदम उठाने की मांग की गई है। याचिका में कहा गया है कि निष्क्रिय या बंद अकाउंट के पैसों का उपयोग अलग अलग रेगुलेटरी द्वारा किया जा रहा है। जस्टिस अब्दुल नजीर और जस्टिस जे के महेश्वरी की पीठ ने मौखिक रूप से कहा कि यह एक महत्वपूर्ण मुद्दा है और जनहित याचिका पर नोटिस जारी किया जाता है। याचिकाकर्ता की ओर से एडवोकेट प्रशांत भूषण पेश हुए। याचिका में अदालत से प्रतिवादियों, वित्त मंत्रालय, भारतीय रिजर्व बैंक, कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय और sebi को निर्देश देने की मांग की गई है ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि लोगों का दावा ना किया गया पैसा जमाकर्ता शिक्षा और जागरूकता कोष निवेशक DEAF, शिक्षा और सुरक्षा कोष IEPF और वरिष्ठ नागरिक कल्याण कोष SCWF के माध्यम से सरकार के स्वामित्व वाले फंड में स्थानांतरित हो जाए। इस आधार पर कि कानूनी वारिसों या नॉमिनीज द्वारा दावा नहीं किया गया है, केंद्रीकृत ऑनलाइन डाटाबेस पर निष्क्रिय खातों की संख्या और धारकों की जानकारी प्रदान करके उक्त कानूनी वारिसों या नॉमिनीज को उपलब्ध कराया जाए। याचिकाकर्ता ने भारतीय रिजर्व बैंक के नियंत्रण में एक एकीकृत ऑनलाइन डाटाबेस के विकास के लिए प्रार्थना की, जो मृतक खाताधारक के बारे में जानकारी प्रदान करेगा, जिसमें मृतक खाताधारक का नाम, पता और लेन देन की अंतिम तिथि जैसे विवरण शामिल हैं। इसके अलावा याचिका में कहा गया है कि बैंकों को निष्क्रिय खातों के बारे में RBI को सूचित करना अनिवार्य होना चाहिए।
ऑनरेबल supremecourt में पीआईएल फाइल किया गया था फाइनेंशियल जर्नलिस्ट और मनी लाइफ के मैनेजिंग डायरेक्टर सुचेता दलाल के द्वारा, जिसमें जस्टिस अब्दुल नाजिर और जस्टिस जे के महेश्वरी ने सुनवाई करते हुए बैंकों के द्वारा इनऑपरेटिव निष्क्रिय बैंक अकाउंट में जो पैसे हैं उनका अलग-अलग रेगुलेटरी के, के द्वारा यूज किया जा रहा है, वो पैसे उनके लीगल राइट्स नॉमिनी के हैंड में नहीं जा पा रहा है। इस ये काफ़ी गंभीर मामला है और इसी मामले को सुनवाई करते हुए ऑनरेबल supremecourt ने बैंकों को नोटिस जारी किया है और बैंकों के साथ-साथ RBI को भी कंपनी अफेयर्स मिनिस्ट्री को भी, SEBI को भी और फिनेंस मिनिस्ट्री को भी कि जो भी पैसे, चाहे वो पैसे जागरूकता कोष निवेशक डीएफ के हो, नागरिक कल्याण कोष एस के हो, एजुकेशन और सिक्योरिटी कोष आईबीपीएफ के हो, वो सभी पैसे जो निष्क्रिय हैं या जो इनऑपरेटिव हो रहे हैं, जिनके अकाउंट होल्डर डेथ कर चुके हैं, उनके नॉमिनी को या उनके लीगल राइट्स को नोटिस किया जाए, सूचित किया जाए, ताकि वो पैसे सही जगह पे पहुंच जाए।
देश और दुनिया से जुड़ी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।